Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने आई हूँ hide and seek biscuit cake recipe और वो भी मैदे के साथ। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने लिया है एक hide and seek biscuit का पैकेट 100 ग्राम। आप कौन सा भी biscuit ले सकते हैं और इसे इस तरीके से क्रश करना है। आप चाहे तो रफली ग्राइंड भी कर सकते हैं। सबसे पहले हम कढ़ाई को प्रीहीट करेंगे लो फ्लेम पे 10 मिनट के लिए। अब हम बैटर बनाएंगे। तो यहाँ पे मैंने आधा कप Sugar ली है और Hot Milk लिया है आधा कप। इसे हम अच्छे से मेल्ट करेंगे Sugar को। Sugar अच्छे से मेल्ट होने के बाद इसमें हम डालेंगे Oil 1/4 Cup. Oil को अच्छे से मिक्स करना है और यहाँ पे मैंने सनफ्लावर ऑयल यूज़ किया है। ऑयल को कौन सा भी स्मेल नहीं चाहिए। अब हम इसमें डालेंगे Curd 1/4 Cup. Curd हमें ज़्यादा खट्टा नहीं चाहिए तो वो ध्यान रखिए। ये सारा अच्छे से मिक्स होने के बाद इसमें हम डालेंगे Vanilla Essence. आप चाहे तो चॉकलेट एसेंस भी डाल सकते हैं, जो आपके पास एसेंस अवेलेबल है वो डालिए। अब हम इसमें डालेंगे Maida 1 cup, baking powder 1 teaspoon और Baking Soda ½ टीस्पून। इसे हम स्पैचुला से कट और फोल्ड से मिक्स कर लेंगे। बैटर में कौन सी भी गुठलियां नहीं चाहिए, तब तक हमें इसे मिक्स कर लेना है। अगर आपको लगे कि आपका बैटर गाढ़ा हो रहा है तो उसमें 1 से 2 टीस्पून milk ऐड करें, अदरवाइज नहीं ऐड किया तो भी चलेगा। तो यहाँ पे मैंने milk ऐड नहीं किया और आप देख सकते हैं इसी तरीके से कंसिस्टेंसी हमें चाहिए बैटर की। अब हम इसमें डालेंगे जो हमने biscuit का क्रश किया था वो इसमें डालेंगे। सिर्फ 2 चम्मच क्रश मैंने रखा था, बाकी सब क्रश मैंने इस बैटर में ऐड किया है। अब इसे और चॉकलेटी बनाने के लिए इसमें हमने डाला है चोको चिप। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, नहीं डाला तो भी चलेगा। अब हम बैटर को होममेड cupcake मोल्ड में डालेंगे। तो ये cupcake मोल्ड मैंने फॉइल से बनाए हैं और इसे कैसे बनाना है इसका वीडियो मैंने आपके साथ शेयर किया है। उस वीडियो की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे। मोल्ड हमें बैटर से सिर्फ 3/4 या फिर आधा ही भरना है। ज़्यादा फिल किया तो बैटर आपका नीचे जा सकता है। और इसके ऊपर मैंने डेकोरेट के लिए चोको चिप और biscuit का क्रश। अब हम इसे बेक करेंगे प्रीहीट किए हुए कढ़ाई में। तो यहाँ पे मैंने स्टैंड रखा है और एक बड़ी डिश ली है, इसमें हम ये मोल्ड रखेंगे। अब हम इसे बेक करेंगे 25 टू 30 मिनट्स के लिए मीडियम फ्लेम पे। baking टाइम कम ज़्यादा हो सकता है, तो जब तक आपकी टूथपिक क्लियर नहीं आती तब तक हम इसे बेक करेंगे। 30 मिनट्स के बाद मैंने ये चेक किया और मेरी टूथपिक क्लियर आई है, मतलब हमारे केक बहुत ही अच्छे तरीके से बेक हो गए हैं। तो अब हम इसे अच्छे से ठंडा होने देंगे और बाद में अनमोल्ड करेंगे। तो यहाँ पे मेरे सारे cupcake अच्छे से ठंडे हो गए हैं। अब हम इसे अनमोल्ड करेंगे। तो आप देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से फ्लफी हो गए हैं और स्पॉन्जी भी हुए हैं। इसे हम कट करेंगे और आप देख सकते हैं बहुत ही आसानी से ये जो मोल्ड है वो निकल रहे हैं। बिल्कुल भी cupcake इसमें चिपके नहीं है और जले भी नहीं है। बहुत ही ज़्यादा स्पॉन्जी बने हैं हमारे cupcake. इसी तरीके से हम सारे cupcake के जो कवर है वो अनमोल्ड करेंगे।
फाइनली हमारे delicious hide and seek cupcake बिल्कुल रेडी हो गए हैं। आप भी इसी तरीके से होममेड cupcake के मोल्ड बनाइए अगर आपके पास मोल्ड नहीं है तो, और इसी तरीके से केक बना के एंजॉय करें। अब मैं आपको अंदर का टेक्सचर दिखाती हूँ कि ये अंदर से भी कितने अच्छे से स्पॉन्जी और जालीदार बने हैं। वाह, बहुत ही अच्छे तरीके से बेक हुए हैं और बहुत ज़्यादा स्पॉन्जी जालीदार बने हैं और खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बने। आप भी इसी तरीके से घर पर ज़रूर ट्राई करें। और फ्रेंड्स, आपको ये मेरा वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें। Thank you.